नमस्कार दोस्तों, Astro Vastu-Tips में आज मैं जो बताने जा रहा हूँ वो सुन के हो सकता है आप थोड़ा सा चौंक जाए चौंक जाएंगे या थोड़ा सा सरप्राइज हो जाएंगे, मगर इस थोड़ा भी पूरा वीडियो देखने के बाद आप थोड़ा सा सोचिएगा ज़रूर, ठीक है। जैसे हम लोग नया ज़मीन खरीदने जाते हैं या कोई बिल्डिंग खरीद खरीदने जाता है या कोई फ्लैट खरीद खरीदते हैं, तो जब हम लोग नया बिल्डिंग या फ्लैट खरीदते हैं तो उसके आसपास का जो एनवायरनमेंट है, उसके आसपास का जो माहौल है वो थोड़ा हम लोगों को देख लेना चाहिए, ठीक है। आज मैं वो बताऊंगा वो क्या चीज़ है जो हम लोगों के घर के आसपास 200 meter के अंदर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। बिल्कुल अगर 200 meter के अंदर होगा तो वो बहुत ही नेगेटिव एनर्जी हम लोग का घर में लाएगा और हम लोगों का घर का बहुत ही बुरा होगा, बहुत ही हार्म होगा। तो वो क्या चीज़ है वो मैं एक एक करके बताऊंगा, आप लोग थोड़ा सा देखते रहिए। चलिए, जैसे फर्स्ट चीज़ जो होता है वो होता है जैसे हॉस्पिटल या नर्सिंग होम। कोई भी हॉस्पिटल या नर्सिंग होम, आप लोग सोच रहे हैं घर के आसपास या कोई हॉस्पिटल होगा या नर्सिंग होम होगा तो ये तो बहुत ही अच्छा अच्छा बात है ना। कोई बीमार पड़ जाएगा, किसी का हालत ख़राब हो जाएगा, तुरंत बुखार हो जाएगा तो तुरंत हम लोग हॉस्पिटल में लेके भर्ती कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ये तो सोचना बहुत ही सही है, मगर एक चीज़ हम लोग सोचिएगा, जब आप हॉस्पिटल में घुसते उसका जो एनवायरनमेंट वो कैसा है। जब हॉस्पिटल में आपका अंदर आप घुसते तो कोई बीमार पड़ा हुआ है, किसी का एक्सीडेंट हो चुका है, किसी का डेथ हो चुका है, किसी का ब्लीडिंग हो रहा है, तो चारों तरफ कोई रो रहा है, क्या इस मतलब चारों तरफ माहौल जैसा एक दुखी, एक दुख भरा माहौल होता है हॉस्पिटल के अंदर। तो जहाँ दुख भरा इतना माहौल होता है, इतना आ, सब, तो वहाँ पे बहुत सारा क्या होता है, नेगेटिव एनर्जी होता है, बहुत सारा नेगेटिव एनर्जी उसमें होता है। तो वो अगर घर के, आपके घर के बिल्कुल ही आसपास होगा, 200 meter के अंदर होगा, तो वो आपका घर के लिए बिल्कुल ही मतलब नेगेटिव एनर्जी से भर देगा, वो पॉजिटिव एनर्जी तो कभी नहीं रहने देगा। तो इसलिए हॉस्पिटल जो होता है या कोई भी नर्सिंग होम होता है तो वो बिल्कुल ही आपके घर के आसपास 200 meter के अंदर नहीं होना चाहिए। अगला जो चीज़ होता है वो होता है कोई शमशान घाट होता है या कब्रिस्तान होता है, जो बर्निंग घाट हम लोग बोलते हैं, जहाँ आदमी मर जाने के बाद, इंसान मर जाने के बाद वो जहाँ जलाया जाता है, ठीक है, तो वो जगह होता है, वो होता है आप लोगों का जो शमशान घाट या बर्निंग घाट। बर्निंग घाट में भी सेम है, जैसे बर्निंग घाट का दो चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ। एक जो चीज़ होता है, जैसे बर्निंग घाट अगर वो लकड़ी का हो, लकड़ी का हो मतलब जहाँ जलाया जा रहा है वो अगर लकड़ी से जलाया जा रहा है तो उसका जो स्मेल होता है, उसका जो स्मेल होता है, उसका जो स्मोक होता है बहुत ही हार्मफुल होता है। अगर आपका घर के 200 meter के अंदर कोई शमशान घाट हो तो उसका जो स्मेल या स्मोक जो होता है वो बहुत ही हार्मफुल होता है, ठीक है। और आजकल तो इलेक्ट्रिक जो से इलेक्ट्रिक चूल्ही आ चुका है, मतलब इलेक्ट्रिक जो बर्निंग घाट होता है तो उसमें उतना प्रॉब्लम नहीं होता। फिर भी जैसे शमशान घाट होता है, कोई कब्रिस्तान होता है, तो उसमें कोई मर जाता है तभी लोग आते हैं, तो वहाँ पे सेम चीज़ होता है, वो वहाँ रोते हैं, लास्ट टाइम दूसरे को देखते हैं देखते हैं जो मर जाता है वो लास्ट टाइम उसको उनको देखते हैं, तो उसका माहौल बहुत ही ख़राब हो जाता है। तो इसलिए जो शमशान घाट होता है तो वहाँ भी एक नेगेटिव एनर्जी बहुत होता है, बहुत रहते हैं, तो उसमें कोई रोने वाला जैसे बहुत दुख भरी परिवेश हो जाता है, दुख भरी एनर्जी हो जाता है, मतलब माहौल हो जाता है। तो इसलिए जो शमशान घाट है, जो बर्निंग घाट होता है, या कब्रिस्तान होता है, तो वो भी घर के 200 meter के अंदर नहीं होना चाहिए। अगला चीज़ होता है जो होता है टेम्पल या मंदिर। टेम्पल या मंदिर, आप लोग सोच रहे हैं टेम्पल या मंदिर क्या बोल रहा है ये, टेम्पल या मंदिर तो बहुत ही अच्छा होता है, टेम्पल तो बहुत पवित्र पवित्र स्थान होता है, बहुत प्योर होता है टेम्पल। हाँ, ये बात बिल्कुल ही सही है दोस्तों, जो टेम्पल होता है ये बहुत प्योर स्थान होता है, जब पवित्र होता है ये बहुत ही प्योरीफाइड होता है। जहाँ जहाँ पे गड गड रहते हैं, गड का हम लोग पूजा करते हैं या ये करते हैं, ठीक है। मगर देखिए एक चीज़ आप लोग सोचिए, ये जो टेम्पल होता है वो टेम्पल के अंदर एक होता है, एक मैग्नेटिक एनर्जी होता है। जो मैग्नेटिक एनर्जी मतलब चुंबकीय एक शक्ति होता है, एक पावर होता है, ताकत होता है, जो क्या करता है वो आसपास का जो माहौल का जितना पॉजिटिव एनर्जी जो हो होता है वो अपने अंदर एक खींच लेता है। वो जो आप एक मंदिर के अंदर आप हो तो उसमें वो क्या करता है, आपको पॉजिटिव एनर्जी देता है। मगर क्या होता है, मंदिर के आसपास जो माहौल है उस माहौल का जितना पॉजिटिव एनर्जी है मंदिर क्या करते है या टेम्पल क्या करता है वो अपने अंदर खींच लेता है। इसलिए अगर आपका घर मंदिर के पास हो तो आपका घर में भी जितना पॉजिटिव एनर्जी होगा वो टेम्पल या मंदिर आपका घर से वो पॉजिटिव एनर्जी वो खींच लेता है, वो अट्रैक्ट कर लेता है। इसलिए आपका घर के आसपास मंदिर बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। वो कोई छोटा मंदिर हो या कोई भी बड़ा मंदिर, जो भी हो, छोटा मंदिर हो बड़ा मंदिर कुछ भी हो, वो आपके घर पे पास आना नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, देखिए जैसे हम लोग का घर का वॉल है, मतलब जो बाउंड्री है, जो बाउंड्री वॉल है उसके अंदर तो मंदिर बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। मतलब क्या होता है, जब मंदिर होता है उस मंदिर के अंदर पॉजिटिव एनर्जी होता है, मगर मंदिर के आसपास का जो माहौल होता है, बाहर का जो माहौल होता है उसमें पॉजिटिव एनर्जी नहीं होता है, क्योंकि वो मंदिर वो पॉजिटिव एनर्जी वो खींच लेता है, ठीक है। तो इसलिए बाउंड्री के वाल, आपका जो घर का बाउंड्री वॉल है उसके अंदर भी कभी मंदिर नहीं बनाना चाहिए। तो इसके साथ आप पूजा घर का कंफ्यूजन कंफ्यूज मत होइए, क्योंकि पूजा घर जो होता है वो आपका, आपका घर के अंदर होता है, है? तो इसलिए पूजा घर तो ठीक है, वो सही है, पूजा घर घर के अंदर है इसलिए घर में पॉजिटिव एनर्जी रहेगा। मगर जो टेम्पल होता है, टेम्पल कहीं घर के अंदर नहीं होता, वो बाहर करते हैं, मतलब जो मतलब बिल्डिंग है, जो मेन बिल्डिंग है उसका बाहर करते हैं, तो इसलिए कि सारे पॉजिटिव एनर्जी टेम्पल में चला जाएगा, तो घर में नहीं रहेगा। तो इसलिए घर में टेम्पल, घर के पास में टेम्पल बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। अगर कोई कहता है कि मैं टेम्पल में ही, में ही रहता हूँ, जैसे किसी का घर ही टेम्पल है, टेम्पल में ही रहता है, मतलब मंदिर में ही वो रहता है, तो उसके लिए ठीक है, कोई बात नहीं है, टेम्पल में पॉजिटिव एनर्जी रहता है, आप टेम्पल के अंदर रहिए। मगर जो आम आदमी होता है तो उनके लिए तो हर वक्त टेम्पल में रहना पॉसिबल नहीं होता, इसलिए टेम्पल भी घर के आसपास नहीं होना चाहिए। अगला चीज़ जो होता है वो एम्प्टी प्लेस, जैसे खाली जगह, बहुत बड़ा खाली जगह पड़ा हुआ है, कोई प्ले ग्राउंड है, खाली फील्ड है, कोई ग्राउंड है, वो भी घर पे आसपास नहीं होना चाहिए। क्योंकि जो खाली जगह होता है, खाली जगह पर वो बहुत सारा नेगेटिव एनर्जी होता है, क्योंकि वहाँ कोई जाता नहीं है, कोई रहता नहीं है, तो वो पॉजिटिव एनर्जी वहाँ पे होता नहीं, नेगेटिव एनर्जी होता है। जैसे कोई इंसान होता है, जैसे हम लोग जहाँ रहते हैं, हम लोग घर के आसपास जैसे पूजा होते, तो पूजा होते या घर आदमी रहता है, इंसान रहता है, तो वो क्या करता है, उसके उनके अंदर भी कुछ पॉजिटिव एनर्जी होते हैं। मगर जो इसे एम्प्टी स्पेस है, जो खाली जगह पर, खाली बहुत बड़ा जगह, खाली जगह पड़ा हुआ है, तो इस जगह पर तो, तो कोई इंसान जाता नहीं है, कुछ नहीं, पूजा पाठ ऐसा कुछ नहीं होता, इसलिए ये सब जगह में नेगेटिव एनर्जी ज़्यादातर होते हैं। मगर ये आम आदमी के लिए उतना हार्मफुल नहीं है। जिनका हॉरोस्कोप में जैसे शुक्रदेव नीच है, शुक्रदेव डैमेज है, उनके लिए ये जो एम्प्टी स्पेस ये खाली जगह ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ज़्यादा हार्म करता है। तो इसलिए आम आदमी के लिए ये उतना खराब नहीं है, एवरेज है, फिर भी मैं इसके बारे में मैं बोल दिया हूँ। अगला चीज़ होता है जैसे आ, कोई पुराना घर, जैसे ऐसा होता है ना कोई पुराना घर जिसमें बहुत आ, दिन से कोई गया नहीं हो, आ, जिसमें बहुत दिन से कोई नहीं रह रहा हो, जिसमें जाने से थोड़ा डर लगता है, उसका आसपास जाने से थोड़ा सा डर लगता है, तो ऐसा घर जैसे पुराना घर जैसे पुराना हवेली कहता है, हाँ, ऐसा पुराना कोई घर है जिसमें बहुत दिन से कोई नहीं गया है, कोई नहीं रह रहा है, एकदम खाली, बहुत दिन से खाली पड़ा हुआ है, तो ये सब सब जगह में बहुत सारा नेगेटिव एनर्जी होता है। तो ये सब जगह भी घर के 200 meter के अंदर आसपास, मतलब 200 meter के आसपास मतलब बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ देख लेना है, जैसे कोई घर होगा, घर के आसपास जहाँ आप घर खरीद रहे हो या ज़मीन खरीद रहे हो, उसके आसपास ऐसा कोई घर हो जिसमें रिसेंटली कोई मर्डर हुआ हो, रिसेंटली कोई सुसाइड किया हो, तो वो सब भी आपके घर के आसपास नहीं होना चाहिए, ये थोड़ा सा देख लेना चाहिए। ये सब अगर देख लेंगे तो बहुत ही अच्छा है। तो ये जो पांच चीज़ मैं बताया हूँ, ये पांच चीज़ आपके घर के आसपास बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। ये थोड़ा आप देख लीजिएगा, आप इसके बारे में सोचिएगा, क्योंकि ये सब जगह में बहुत सारा नेगेटिव वाइब्रेशन होता है। जो नेगेटिव वाइब्रेशन होता है वो आपका घर के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है, ठीक है दोस्तों। ठीक है, आप लोग हो सकता है आप लोग, मैं समझता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। आप लोग अच्छा से रहिए, खुश रहिए। ज़मीन खरीदने से पहले ये सब थोड़ा सा देख लीजिए, घर खरीदने से या बिल्डिंग खरीदने से या फ्लैट खरीदने से पहले ये सब थोड़ा सा आप देख लीजिएगा। आप लोग अच्छे से रहिए, खुश रहिए। Okay, thank you for watching the video.